Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में मैं अनबॉक्स एंड रिव्यू करने वाला हूं Audient Evo start recording bundle को। मेरे को काफ़ी सारे कमेंट्स आए थे जहां पे आप लोगों ने मेरे को पूछा था Audient का evo 4 कैसा है। काफ़ी सारे लोगों ने पूछा था जो evo 4 का बंडल है जो कि ये है Start Recording Bundle, ये कैसा है। सो, मैंने डिसाइड करा कि मैं इस जो बंडल है Start Recording Bundle को रिव्यू करता हूँ, सो that bundle भी रिव्यू हो जाएगा एंड जो evo 4 है वो भी रिव्यू हो जाएगा। अगर आप मेरे से पूछोगे कि best value for money recording kit या फिर बंडल कौन सा है, सो मैं आपको रिकमेंड करूंगा Audient का Evo Start Recording Bundle, because ये जिस प्राइस पॉइंट पे आता है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है एंड कंपेटिटिव है मार्केट में जो अदर बंडल्स हैं, एंड प्लस जो ये वैल्यू प्लस फीचर्स आपको प्रोवाइड करवाता है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। अब एक काम करते हैं, विदाउट एनी फर्दर डिलेज इसको कर लेते हैं अनबॉक्स। ये है EVO Start Recording Bundle का बॉक्स। बॉक्स के अंदर आपको मिलती है एक user guide, SR1 condenser microphone, XLR to XLR cable, metal shock mount, SR2000 headphones, Audient Evo 4 audio interface. Last but not the least यहाँ पे आपको मिलती है एक USB type C cable. अब बात कर लेते हैं मेन यूनिट की, जो कि है Audient का Evo 4 audio interface. इस Audio Interface को आप सेपरेटली बाय कर सकते हो या फिर अगर आप चाहते हो सो आप इस रिकॉर्डिंग किट के साथ भी इसको परचेज कर सकते हो। दोनों के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, सो जाके आप चेक कर सकते हो। Audient का evo 4, इस Audio Interface ने मार्केट में आग लगा दी है because जो इसका डिज़ाइन है वो काफ़ी यूनिक है। अगर आप और कोई इंटरफेस देखोगे, Audio Interface देखोगे, सो सबका ट्रेडिशनल डिज़ाइन है, बट यहाँ पे Audient ने कुछ नया ट्राई करा है एंड यहाँ पे कुछ डिज़ाइन जो आपको दिया है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। प्लस जो ये फीचर्स आपको प्रोवाइड करवाता है वो भी काफ़ी अमेजिंग है। इसके जो स्पेसिफिकेशंस हैं वो आपको यहाँ पे साइड में शो हो रहे होंगे, साथ में आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, आप जाके इन डिटेल उसको पढ़ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके मेन फीचर्स के बारे में। सो वो है एक स्मार्ट गेन फीचर जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है बिगिनर्स के लिए, एंड सेकंड फीचर इसका है लूप बैक फीचर, जो I think बाकी जो मार्केट में अभी Audio Interface हैं वो आपको प्रोवाइड नहीं करवाते हैं, एंड Audient इस प्राइस पॉइंट पे आपको ये जो दो फीचर्स प्रोवाइड करवा रहा है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। इस किट के साथ आपको मिलता है एक Condenser Microphone SR1। अभी जो आप मेरी आवाज़ सुन रहे हो वो इसी माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रही है, एंड मैं अगर इसके बारे में बात करूं तो काफ़ी डिसेंट क्वालिटी का ये माइक्रोफोन है, Condenser Microphone है, स्पेशली जिस प्राइस पॉइंट पे ये आता है। इसके जो टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस हैं वो आपको साइड में प्लस डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप जाके चेक कर सकते हो। थोड़े बहुत स्पेसिफिकेशंस मेन जो हाईलाइट्स हैं वो मैं आपको इसकी बता देता हूँ। सुपर कार्डियोइड पोलर पैटर्न है, लार्ज डायाफ्राम Condenser Microphone है, एंड जो इसका फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स है वो है 20 हर्ट्ज टू 18 किलो हर्ट्ज। इस माइक्रोफोन किट के साथ आपको मिलती है 3 मीटर्स की XLR cable, XLR to XLR cable. So आपको अलग से XLR cable में भी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है because साथ में आपको एक अच्छी क्वालिटी की XLR cable मिलती है। एंड इस किट में इस माइक्रोफोन के लिए आपको मिलता है एक कस्टम बिल्ड शॉक माउंट जो कि कुछ इस टाइप का दिखता है। Last but not the least यहाँ पे आपको मिलता है एक क्लोज्ड बैक Headphones. एंड अगर आप इन Headphones को देखोगे सो आपको ऑडियो टेक्निका का M20X याद आएगा। एंड मैंने पर्सनली ऑडियो टेक्निका का M20X use करा है, ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, कार्ट में लिंक मिल जाएगा, जाके चेक कर सकते हो। एंड जब मैंने इस हेडफोन को यूज़ करा सो ये मेरे को काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगा। एंड मेरे को जो डिफरेंस लगा इसमें जो लो एंड है वो थोड़ा सा पंची है, मैं बूस्टेड नहीं कह रहा हूँ, मैं पंची कह रहा हूँ। जस्ट लाइक KRK के जो स्टूडियो मॉनिटर्स हैं उसमें जो लो एंड है वो काफ़ी ज़्यादा पंची है। इन द सेम वे मेरे को इसमें भी थोड़ा सा पंचीनेस लगी एंड इसका जो मिड रेंज है वो भी मेरे को काफ़ी ज़्यादा डिसेंट लगा है। इस हेडफोन की जो टेक्निकल स्पेसिफिकेशंस हैं वो आपको साइड में यहाँ पे एंड डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, आप देख सकते हो। थोड़ी बहुत स्पेसिफिकेशंस मैं आपको बता देता हूँ। 40 mm के ड्राइवर्स हैं एंड इसका जो इम्पीडेंस है वो है 32 ओम्स। एंड मेरे को जो मेन हाईलाइट इसकी लगी है, जो इसकी थोड़ी सी ग्रिप है वो काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। एंड यहाँ पे जो इसका मेटल दे रखा है, जो बेंड होता है वो थोड़ा सा सॉफ्ट है, जो कि ज़्यादा कंफर्टेबल बनाता है जब आप इस Headphones को यूज़ कर रहे होते हो। एंड इस रिकॉर्डिंग बंडल के साथ आपको काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर्स मिलते हैं, जिसमें से एक आपको मिलता है क्यूबेस एली का DAW। मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, कार्ट में लिंक मिल जाएगा, जाके उस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं अगर आपने ये परचेज करा है एंड आप देख रहे हैं कि कैसे आप क्यूबेस को इंस्टॉल करोगे। सो, अब बात कर लेते हैं कुछ इसके कॉन्स के बारे में। सो, कॉन्स यहाँ पे जो सब लोग इसके बारे में बोल रहे हैं, मेनली इस Audio Interface के बारे में, EVO 4 के बारे में, जो कि है इसकी प्लास्टिक बॉडी। बट मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है वो कुछ इस टाइप से है। मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ Focusrite Scarlett two i four second generation, जो कि फुल मेटल बॉडी है। एंड मेरे को ऑलमोस्ट 3 साल से ज़्यादा हो चुके हैं इस Audio Interface को यूज़ करते हुए, अभी भी इसी पे मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। बट यहाँ पे फुल मेटल बॉडी है, आज तक कभी ये मेरी डेस्क से हिला भी नहीं है। लोग बोलते हैं कि प्लास्टिक बॉडी है, जल्दी टूट जाएगी। अगर आपका Audio Interface आपके टेबल पे पड़ा है, आपकी डेस्क पे पड़ा है, सो कैसे टूटेगा मेरे भाई? सो मेरे को ये कौन नहीं लगता है। एंड यहाँ पे जो इसके प्रीएम्प्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। एंड इसमें जो प्रीएम्प्स यूज़ हुए हैं वो ईवो प्रीएम्प्स हैं, वो Audient के प्रीएम्प्स नहीं हैं। अगर आप सोच रहे हो कि Audient के प्रीएम्प्स तो काफ़ी अच्छे होते हैं, सो मैं आगे चल के एक और वीडियो लेकर आऊँगा जहाँ पे मैं इस Audio Interface को कंपेयर करूंगा Audient के ID4 के साथ, सो आप प्रीएम्प्स का कंपैरिजन वहां पे देख सकते हो। साथ में मैं इस Audio Interface को कंपेयर करने वाला हूं focusrite Scarlett के साथ, सो that आपको पता चले focusrite के जो प्रीएम्प्स हैं एंड Audient के जो प्रीएम्प्स हैं एंड Evo के जो प्रीएम्प्स हैं वो कितना उनमें डिफरेंस है। अगर अब मैं बात करूं कि पर्सनली मुझे सबसे बेस्ट पार्ट क्या लगा है इस Audio Interface का, सो वो है जो इसके प्रीएम्प्स की लोकेशन है ना, जो XLR cables हम कनेक्ट करेंगे वो है बैक साइड में। अगर आप मेरे चैनल के रेगुलर व्यूअर हो सो आपको पता होगा जितने भी Audio Interface हैं मोस्टली सब में फ्रंट में XLR के पोर्ट्स होते हैं, आप अपने माइक्रोफोन्स जो केबल है उसको कनेक्ट करोगे। बट मेरे को वो काफ़ी ज़्यादा मेसी लगता है because इस टाइप से Audio Interface पड़ा है एंड यहाँ से अगर सीधे आपके केबल्स जाएंगी वो काफ़ी ज़्यादा मेसी लगता है, या फिर आपको इस टाइप से केबल्स को टर्न करना पड़ता है, मोड़ना पड़ता है। तो मैं हमेशा से चाहता था मेरा Audio Interface जो हो उसमें बैक साइड में हो, जो कि Audient के Evo में बैक साइड में ही है। काफ़ी नीट एंड क्लीन बना देगा मेरे डेस्क को। जब ऐसे पड़ा है सो पीछे से ही दोनों मेरी वायर्स आएंगी एंड कनेक्ट हो जाएंगी, आगे से बिल्कुल क्लीन एंड क्लियर ये रहेगा। सो ये था unboxing and review Audient Evo start recording bundle का। आगे चल के मैं और भी वीडियोस लेकर आने वाला हूं जहां पे मैं टेस्ट करूंगा इस माइक्रोफोन को, Audient का Evo 4 audio interface को, परफॉर्मेंस टेस्ट करेंगे प्लस कंपेयर करेंगे और जो अदर मेरे पास गैजेट्स हैं। आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हो क्या आप चाहते हो मैं किससे इसको कंपेयर करूं। आने वाली वीडियोस में मैं इसको कंपेयर करूंगा सो that आपको एक ट्रू इमेज मिल जाए इस रिकॉर्डिंग बंडल के बारे में, क्या आपको लेना चाहिए या नहीं। मेरी तरफ से बिल्कुल ये एक बेस्ट बाय है एंड ये वैल्यू फॉर मनी है because जिस प्राइस पॉइंट पे आता है वो काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है। सो I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब एंड मैं मिलता हूँ आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।